Hello students, welcome to upciss. Tally series का लेक्चर नंबर 15 है और आज हम इस वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। मई की एंट्री जो है इनको हम tally में चढ़ाएंगे, ठीक है। और बाकी जो पीछे हैं वो कंप्लीट हो चुकी हैं। हमने यहाँ पर अप्रैल और, अ, मई, शायद नहीं, अप्रैल और मई ये दो मंथ कम क्लियर हो चुके हैं और आज हम जून की एंट्री tally में करेंगे, ठीक है। तो चलिए tally ओपन करते हैं। तो ये tally ओपन है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कंपनी भी यहाँ पर upciss की जो है वो ओपन है। और अगर कोई कन्फ्यूजन है कि कहाँ तक हुआ है तो हम डिस्प्ले में जा कर के डे बुक में जाके चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक मई डेट सेट है, यानी मई की एंट्री हो चुकी है और अप्रैल की तो हो ही चुकी है, ठीक है। तो अप्रैल मई दोनों मंथ क्लियर है और आज हम जून देखेंगे, ठीक है, जून की एंट्री। तो जून में पहला क्वेश्चन है, mister Verma signed an agreement with Jayashree travels for travelling purpose, ठीक है। अब यहाँ पर क्या किया है, मिस्टर वर्मा ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, किसके साथ में किया है, जयश्री ट्रेवल्स के साथ। क्यों किया है, क्योंकि उन्हें ट्रैवलिंग करनी है, ट्रैवलिंग पर्पस के, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी अमाउंट नहीं लिखा है, कुछ भी नहीं लिखा है। तो इस क्वेश्चन में सिर्फ बात की गई है जिसका ट्रांजैक्शन हमें नहीं करना पता चल चुका होगा। यहाँ पर क्या हुआ है, मिस्टर वर्मा ने जयश्री ट्रेवल्स के साथ केवल कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, एग्रीमेंट किया है, इसलिए इसकी एंट्री नहीं होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, mister Verma issue a cheque of 3000 toward rent, यानी फिर यहाँ पर क्या दिया गया, रेंट दिया गया है। तो इसकी एंट्री करते हैं तो आपको पता होगा डेबिट में क्या हो जाएगा, रेंट हो जाएगा, कितना है 3000 रुपये जो कि हर महीने दे रहे हैं। क्रेडिट में क्या हो जाएगा आपका, कैसे दिया, चेक के जरिए दिया, तो यहाँ पर आपकी एसबीआई बैंक हो जाएगी, ये आपकी हो गई एसबीआई बैंक। और यहाँ पर लेज़र बनेगा नहीं क्योंकि हम पिछले महीने रेंट दे चुके हैं, लेज़र बन चुका है। तो यहाँ पर आपका वाउचर कौन सा हो जाएगा, वाउचर हो जाएगा पेमेंट, क्योंकि यहाँ पर हम भुगतान कर रहे हैं। तो चीज़ें आपकी थोड़ा क्लियर हो रही होंगी क्योंकि अब हम वही चीज़ें रिपीट कर रहे हैं, ठीक है। तो वापस आते हैं और एंट्री करते हैं। तो एंट्री करने के लिए हमें कहाँ जाना है, अकाउंटिंग वाउचर में। और अकाउंटिंग वाउचर में यहाँ पर सबसे पहले तो हमको पता है डेट चेंज करनी, क्या करना है, मंथ चेंज हो रहा है ना, तो डेट चेंज करेंगे। तो यहाँ पर हम एफ टू बटन प्रेस करेंगे और डेट चेंज कर लेंगे। तो डेट हमारी क्या होगी, एक माइनस छः जून, यानी कि एक छः पर एंट्री करेंगे, ठीक है। डेट चेंज हो गई है। वाउचर पेमेंट लगाना है और डेबिट में आपका क्या है, रेंट। तो यहाँ पर आर प्रेस कीजिए और रेंट एक्सपेंसेस साइड में आ जाएगा। रेंट एक्सपेंसेस कितना, 3000 रुपये। और क्रेडिट में एसबीआई बैंक ऑटोमेटिक आ चुका है, जो कि हमें एसबीआई बैंक ही करना है, तो हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। ये हमारी एंट्री एक्सेप्ट हो गई। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, mister received a cheque 10,000 from Sun info system. मतलब सन इन्फो सिस्टम से इन्होंने क्या किया है, चेक रिसीव किया है, प्राप्त किया है। तो डेबिट तो बैंक हो ही जाएगी। डेबिट क्या हो जाएगा आपका, तुरंत बैंक हो जाएगी, क्योंकि चेक मिल रहा है, बैंक पैसा पाने वाली है, एसबीआई बैंक, ठीक है। ये हो गया कितना, 10,000 रुपये, ठीक है।
और दे कौन रहा है, तो दे रहे हैं सन इन्फो सिस्टम। अब क्यों दे रहे हैं तो आपको पता होगा, पिछले महीने में सर्विस इन्होंने ली थी उधार, तो पंद्रह हज़ार रुपये इनका अमाउंट था, लेकिन दे कितना रहे हैं, दस हज़ार दे रहे हैं, तो ठीक है, बाकी पाँच हज़ार बाद में देंगे। तो यहाँ पर क्रेडिट में कौन हो जाएंगे, सन इन्फो सिस्टम हो जाएंगे, सन इन्फो सिस्टम, ठीक है, ये हो गया। वाउचर कौन सा होगा, दे लेजर तो बनेगा नहीं, सन इन्फो सिस्टम का पिछले महीने बन चुका। वाउचर यहाँ पर रिसिप्ट हो जाएगा क्योंकि पैसा प्राप्त हो रहा है। चलिए इसके एंट्री भी फटाफट कर देते हैं। वाउचर रिसिप्ट, क्रेडिट में सन इन्फो सिस्टम हो जाएंगे, सन इन्फो सिस्टम, और यहाँ पर इनका अमाउंट है दस हज़ार रुपये, दस हज़ार मिल रहा है। डेबिट में कौन हो जाएंगे, डेबिट में आपके हो जाएंगे एस बी आई बैंक, ठीक है, डेबिट में एस बी आई बैंक हो गई और इसे हमने फाइनल एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। चलिए अगली एंट्री देखते हैं। अब एंट्री जो है काफ़ी ईजी है, आप आसानी से कर पाएंगे, कोई टफ एंट्री नहीं है। मिस्टर वर्मा इशू अ चेक, यहाँ पर चेक इशू किया है पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये का, किसके लिए, सैलरी के लिए, ठीक है। अब देखिए पिछले महीने आप देखेंगे तो सैलरी बारह हज़ार सात सौ रुपये दी गई थी, आप देखेंगे, और यहाँ पर कितनी दी गई है, पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये। ऐसा इसलिए क्योंकि जो बारह हज़ार सात सौ रुपये सैलरी दी गई थी, आपको याद होगा अप्रैल मंथ की दी गई थी, अप्रैल की दी गई थी ना, दिया तो सैलरी ये किस मंथ में दी गई थी, मई में दिया था, लेकिन अप्रैल मंथ की दी थी। और ये जो सैलरी पंद्रह हज़ार पाँच सौ दे रहे हैं ये किस में दे रहे हैं, जून में दे रहे हैं, लेकिन मई की दे रहे हैं। तो जो वर्कर थे यानी एम्प्लॉय थे, वो उन्होंने मई में तो पूरा एक महीना वर्क किया, तो इसलिए पूरी एक महीने की सैलरी पंद्रह हज़ार पाँच सौ दे रहे हैं। और जो बारह सात सौ रुपये बारह हज़ार सात सौ रुपये मई में दिया था वो अप्रैल की दी थी, तो अप्रैल का जो था इन्होंने पूरा मंथ काम नहीं किया था। आप देखेंगे यहाँ पर कौन से दिन में यहाँ पर देखिए बात की गई थी, अप्रैल में इनको किस डेट में रखा गया था एज अ वर्कर, तो ये देखिए यहाँ पर 18 तारीख को रखा गया था इनको काम पर, ठीक है। तो मिस्टर वर्मा अपॉइंटेड यहाँ पर 18 तारीख को अपॉइंट किया था, तो 18 से लेकर के और 30 अप्रैल तक की सैलरी दी गई थी मई में, और जून में जो सैलरी दी गई है वो मई मंथ की पूरी सैलरी दी गई है, इसलिए यहाँ पर आपका अमाउंट जो है वो ज़्यादा है, ठीक है। तो ये वाली एंट्री हो गई थी, सैलरी की ये एंट्री करनी है पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये की। क्या किया गया, चेक इशू किया गया, तो आपको पता होगा डेबिट क्या हो जाएगा, सैलरी एक्सपेंसेस पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये, और क्रेडिट आपका क्या हो जाएगा, एस बी आई बैंक, क्योंकि यहाँ पर चेक दे रहे हैं, ठीक है। वाउचर कौन सा हो जाएगा, पेमेंट, ठीक है। इसको भी फटाफट एंट्री कर लेते हैं और यहाँ पर हम वाउचर सेट करेंगे पेमेंट, डेबिट में हमारा है सैलरी एक्सपेंसेस और यहाँ पर अमाउंट पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये, और क्रेडिट में आपका क्या हो जाएगा, एस बी आई बैंक हो जाएगा, और इसे हम फाइनली एक्सेप्ट कर लेंगे। ये एंट्री भी हो गई। अगली एंट्री देखते हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, mister Verma received an invoice six thousand from Jayashree travels. Jayashree travel से क्या किया है, छः हज़ार रुपये का बिल प्राप्त किया है। अब मिस्टर वर्मा ने प्राप्त किया, इसका मतलब है कि जयश्री ट्रेवल्स से कुछ लिया होगा, मतलब खर्चा और किया होगा, तभी तो इनको बिल मिला है। तो यहाँ पर देखिए एग्रीमेंट जब साइन हुआ था जयश्री ट्रेवल्स के साथ में, तो ये एग्रीमेंट कैसा था, मिस्टर वर्मा ने कहा था जयश्री ट्रेवल्स से कि आप जो है हमें ट्रेवलिंग करवाइए और हम आपको पैसा तुरंत नहीं देंगे, आप हमारे पास बाद में बिल भेजवा दीजिए और हम उसका जो है आपको पर मंथ या बाद में पेमेंट करते रहेंगे, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर हुई है। तो अगर ये मिस्टर वर्मा तुरंत नगद पेमेंट कर देते तो क्या हो जाता, खर्चा हो जाता, यानी एक्सपेंसेस हो जाता। जैसे मिस्टर वर्मा क्या है, कंपनी के ऑनर हैं और ट्रैवलिंग का जो भी खर्चा होगा यानी एक्सपेंसेस ये तो होता है, तो ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस, ठीक है, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस हो जाएगा, ये हो गया, ठीक है। अब अगर ये मतलब नगद दे देते तब तो आपका पता है कि डेबिट में क्या हो जाता, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस, और क्रेडिट में क्या हो जाता, कैश हो जाता। जैसे कि सैलरी देते, रेंट देते हैं, ऐसे ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस दे दिया तो डेबिट हो जाता है एक्सपेंसेज और क्रेडिट हो जाता है आपका कैश या बैंक। लेकिन यहाँ पर उधार हो रहा है ना, मतलब जो, तो यहाँ पर उधार हो रहा है तो क्रेडिट में क्या हो जाएंगे, जयश्री ट्रेवल्स हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि खर्चा तो हो ही रहा है ना, तो वो तो डेबिट होगा। और अगर नगद पेमेंट कर रहे होते तो कैश या बैंक हो जाती है, लेकिन यहाँ उधार हो रहा है तो फिर खर्चा कौन कर रहा है, जयश्री ट्रेवल्स कर रहे हैं, यानी जयश्री ट्रेवल्स जो है वो दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जयश्री ट्रेवल्स आ जाएंगे आपके क्रेडिट साइड में, ठीक है। कोई कन्फ्यूजन? कोई कन्फ्यूजन नहीं। अमाउंट कितना है, छः हज़ार रुपये है। अब यहाँ पर देखिए लेजर किसका बनेगा, तो यहाँ पर जो लेजर है वो दोनों के बनेंगे, दोनों पहली बार आ रहे हैं तो इसका लेजर बनेगा और जयश्री का भी बनेगा। ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस का आपको पता होगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में बनेगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में। और जयश्री ट्रेवल्स का किस में बनेगा, सन्ड्री क्रेडिटर में, क्योंकि ये उधार हमें क्या कर रहे हैं, दे रहे हैं, ठीक है, सन्ड्री क्रेडिटर में हो जाएगा। तो और वाउचर कौन सा होगा, जनरल, क्योंकि यहाँ पर उधार हो रहा है, ठीक है। अब इस एंट्री को हम फटाफट करते हैं। तो डेबिट में हमारा क्या हो जाएगा, पहले चीज़ तो वाउचर चेंज करते हैं, F seven general voucher, debit में ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस लेजर बनेगा, अल्ट के साथ सी बटन प्रेस किया और लेजर बनाया ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस का, ठीक है, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस। और अंडर किसके जाएगा ये, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस पता होगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर जाएगा और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया। अमाउंट कितना, छः हज़ार रुपये है। और क्रेडिट में आपका क्या है, क्रेडिट में आपके जयश्री ट्रेवल्स हैं, तो यहाँ पर हमने लेजर बनाया जयश्री ट्रेवल्स का, ठीक है। और ये अंडर किसके जाएंगे आपको पता होगा, ये अंडर जाएंगे सन्ड्री क्रेडिटर के, ठीक है, सन्ड्री क्रेडिटर हो गया, ठीक है। इस एंट्री को भी हम एक्सेप्ट कर लेते हैं और ये एंट्री भी आपकी कंप्लीट हो गई। अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, mister Verma raise the cash invoice fifty thousand toward consulting revenue. तो यहाँ पर मिस्टर वर्मा ने क्या किया, राइज्ड मीन्स होता है बनाना, ठीक है। मिस्टर वर्मा ने क्या किया है, आ, बनाया है, क्या बनाया है, बिल बनाया है। और ये कैश वाला बिल है, उधार वाला नहीं है। देखिए यहाँ पर लिखा है कैश इनवाइस। कैश इनवाइस का मतलब होता है नगद। नगद मतलब मान लेते हैं किसी ने हमको पचास हज़ार रुपये दिए तो हमने क्या किया, उसको एक बिल दे दिया, तो वो क्या होता है, नगद, कैश इनवाइस होता है, ठीक है। वही है यहाँ पर mister Verma raised an invoice मतलब cash invoice fifty thousand toward consulting revenue, मतलब कंसल्टिंग रेवेन्यू यानी कि इनकम हुई है, तो इनकम हुई है तो जिसने भी इनको पेमेंट किया होगा उन, उनको इन्होंने बिल दे दिया कैश इनवाइस। तो क्वेश्चन घुमा के है, लेकिन कुल मिला के क्या हुआ है कि आपका यहाँ पर इनकम हुआ है, तो क्रेडिट आपका क्या हो जाएगा, कंसल्टिंग रेवेन्यू, ठीक है, कंसल्टिंग रेवेन्यू हो जाएगा आपका, कंसल्टिंग रेवेन्यू। और डेबिट में आपका क्या हो जाएगा, कैश, क्योंकि यहाँ पर नगद पैसा मिल रहा है, कितना, पचास हज़ार रुपये, ठीक है। कोई कन्फ्यूजन? कोई कन्फ्यूजन नहीं। लेजर किसी के नहीं बनेंगे, वाउचर हो जाएगा रिसिप्ट, पैसा प्राप्त हो रहा है।
इसकी भी एंट्री करते हैं। तो यहाँ पर वाउचर हो जाएगा रिसिप्ट, क्रेडिट में आपका हो जाएगा कंसल्टिंग रेवेन्यू, और अमाउंट कितना है इनका पचास हज़ार रुपये, तो ये पचास हज़ार रुपये आपका हो गया। डेबिट में कौन हो जाएगा, कैश हो जाएगा, तो डेबिट में यहाँ पर कैश सेलेक्ट कर लेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। अगली एंट्री देखते हैं। अगली एंट्री है he paid cash one thousand five hundred toward electricity bill for the month of May, मतलब मई का जो बिल था, इलेक्ट्रिसिटी बिजली का बिल था, उन्होंने पंद्रह सौ रुपये पे किया। तो सिंपल सी बात है, डेबिट में आपका हो जाएगा इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस कितना, पंद्रह सौ रुपये, और क्रेडिट में आपका क्या हो जाएगा, क्रेडिट में कैश हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर नगद किया है, ठीक है। बस सिंपल सी एंट्री है। वाउचर यहाँ पर आपका कौन सा होगा, वाउचर हो जाएगा आपका पेमेंट, क्योंकि यहाँ पर भुगतान कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे एंट्री को भी करते हैं। वाउचर पेमेंट, डेबिट में इलेक्ट्रिसिटी बिल जिसका लेजर पहले से बना है, अमाउंट पंद्रह सौ रुपये हो गया, क्रेडिट में आपका कैश हो गया, ठीक है। इस एंट्री को भी हमने एक्सेप्ट कर लिया। अगली एंट्री देखते हैं। अगली entry mister Verma paid cash five thousand to Ritu Sharma toward advance salary, the salary will be adjust into equal instalment, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि मिस्टर वर्मा ने क्या किया, पाँच हज़ार रुपये रितु शर्मा को सैलरी दी है, लेकिन एडवांस दी है, समझ गए। अगर हम नॉर्मली सैलरी देते तो क्या होता, सैलरी जो थी वो खर्चा हो जाता, लेकिन यहाँ पर हम एडवांस दे रहे हैं इसलिए वो खर्चा नहीं होगा, वो एक नया अकाउंट होगा एडवांस सैलरी का, समझ गए ना। एडवांस सैलरी का एक नया अकाउंट होगा और यहाँ पर एक नया ग्रुप यूज होगा। आपको हम टैली के नोट्स दिखाते हैं, यहाँ पर एक नया ग्रुप यूज होगा, कौन सा, देखिए लोन्स एंड लाइबिलिटीज़, ये देखिए यहाँ पर, ये सॉरी लोन्स एंड लाइबिलिटीज़ नहीं, लोन्स एंड एडवांस असेट्स। ये आपका जो है ये किस लिए यूज होता है, जब भी हम किसी को पैसा एडवांस देते हैं, एडवांस देते हैं, ठीक है, उसके लिए loans and advance asset use होता है। और जब हम किसी से एडवांस लेते हैं तो वो तो आपका पता है करंट लाइबिलिटी में जाता है डायरेक्ट, और हम जब किसी को देते हैं तो वो लोन्स एंड एडवांस असेट्स में जाता है, क्योंकि वो हमारी क्या होती है, संपत्ति होती है। जब हम किसी को पैसा देंगे संपत्ति होगी ना, तो ये लोन्स एंड एडवांस और इसका प्राइमरी ग्रुप क्या है, करंट असेट्स है, आपको पता है, तो इसी के अंडर जाएगा यहाँ पर। तो चलिए इसका पहले तो डेबिट क्रेडिट निकालते हैं। तो डेबिट आपका क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा एडवांस सैलरी, ठीक है, या सैलरी एडवांस कुछ भी लिख सकते हो आप, एडवांस सैलरी रखो या सैलरी एडवांस रखो। और क्रेडिट में आपका क्या हो जाएगा, क्रेडिट में यहाँ पर कैश हो जाएगा क्योंकि नकद दे रहे हैं तो कैश हो गया। लेजर एडवांस सैलरी का बनेगा, अंडर जाएगा लोन्स एंड एडवांस असेट्स, ठीक है, लोन्स एंड एडवांस असेट्स के अंडर जाएगा। वाउचर कौन सा हो जाएगा, पेमेंट, क्योंकि यहाँ पर हम भुगतान कर रहे हैं, ठीक है। तो लेजर हो गया, अंडर हो गया, डेबिट क्रेडिट, और अमाउंट कितना है, पाँच हज़ार रुपये। तो ये हो गया आपका क्लियर। और अब हम इसकी एंट्री करते हैं। तो यहाँ पर हम वाउचर लगाएंगे पेमेंट, डेबिट में एडवांस सैलरी जिसका लेजर बनेगा, तो यहाँ पर अल्ट सी एडवांस सैलरी, ठीक है, ठीक है, हो गया। एंड एडवांस असेट्स, ये देखिए लोन्स एंड एडवांस असेट्स, और इसे हम फाइनली एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये हमारी एंट्री हो गई और यहाँ पर हम अमाउंट डाल देंगे, पाँच हज़ार रुपये दिया है। क्रेडिट में यहाँ पर हम डाल देंगे कैश, ठीक है, कैश हो गया, ये एंट्री भी हो गई। अब यहाँ पर आप चाहें तो नरेशन में डाल सकते हैं कि सैलरी किसको दी गई है। देखिए वर्कर तो यहाँ पर कई हैं, वर्कर कई हैं मीन्स इसको आप देखेंगे तो यहाँ पर रितु शर्मा को सैलरी दी गई है। इसके अलावा प्रमोद अग्रवाल भी वर्कर हैं। तो अगर हम यहाँ पर एंट्री करते हैं तो अब इससे देखिए, इस एंट्री से हमें ये तो पता नहीं चल रहा कि किसको दी गई, ये पता चल रहा है कि सैलरी एडवांस दी गई है, लेकिन किसको दी गई है, किस एम्प्लॉय को दी गई है, ये नहीं पता चल रहा है। तो वो चीज़ आप यहाँ पर नरेशन यानी कमेंट में जो चाहें डाल सकते हैं कि यहाँ पर जो सैलरी है वो रितु शर्मा को पे की गई है। लेकिन यहाँ से नहीं होता है, इसके लिए एक अलग से फीचर होता है tally में, एक अलग से फीचर होता है, उसको बोलते हैं कॉस्ट सेंटर, ठीक है, कॉस्ट सेंटर। तो कॉस्ट सेंटर जो ऑप्शन होता है, इस फीचर को हम कैश स्टडी 2 में देखेंगे, वहाँ पर इसकी एंट्री बेहतर तरीके से आई है। अभी कॉस्ट सेंटर का यूज़ नहीं हुआ है, लेकिन अगर आपको यूज़ करना आता है तो कॉस्ट सेंटर आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन कॉस्ट सेंटर को हम यूज़ करना अगले यानी कि कैश स्टडी 2 में देखेंगे, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी कि किसको सैलरी दी गई है। फिलहाल अभी तो हम इसको ऐसे ही एक्सेप्ट कर लेते हैं और ये एंट्री हमारी एक्सेप्ट हो गई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नोट्स बंद कर देते हैं। अगला क्वेश्चन है mister Verma deposit cash fifty thousand into State Bank of India, यानी कि सीधी सी बात है, बैंक में पैसा जमा किया गया, डेबिट में एसबीआई बैंक हो जाएगी, क्रेडिट में आपका कैश हो जाएगा, कितना है पचास हज़ार रुपये, ठीक है, पचास हज़ार रुपये। चलिए इसकी एंट्री कर देते हैं। वाउचर आपको पता है जब भी बैंक से ट्रांजेक्शन करते हैं कंट्रा वाउचर होता है लेन देन करने पर। तो क्रेडिट आपका क्या होगा, क्रेडिट आपका कैश हो जाएगा। कैश इसलिए क्रेडिट होगा क्योंकि यहाँ पर हम बैंक में पैसा जमा कर रहे हैं, तो जब बैंक में पैसा जमा करेंगे तो पैसा जाएगा, इसलिए यहाँ पर हम क्रेडिट में कैश और डेबिट में बैंक, क्योंकि बैंक पाने वाली है, पैसा जमा कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आप नोट डाल सकते हैं और एंटर करेंगे, और जब नोट आप नहीं डालते हैं तो यहाँ पर एक छोटी सी एरर देता है, वार्निंग देता है। एक्चुअली एरर नहीं है, देखिए एरर जब होती है तो क्या होता है, यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर ये वार्निंग लिखा हुआ है, ठीक है, और कभी-कभी यहाँ पर एरर भी लिख के आता है। तो एरर का मतलब ये होता है कि आप आगे नहीं बढ़ सकते जब तक उस चीज़ को करेंगे नहीं। वार्निंग का मतलब होता है कि आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन वो वार्निंग दे देता है ताकि गलती ना हो, ठीक है। फिलहाल हमें यहाँ पर इस वार्निंग को इग्नोर करना है और यहाँ पर हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। ये एंट्री हो गई। अगली एंट्री की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है mister Verma issue a cheque 1050 toward mobile expenses, मतलब टेलीफोन एक्सपेंसेस का बिल दिया है, तो पता होगा आपको डेबिट टेलीफोन एक्सपेंसेस और क्रेडिट में हो जाएगा बैंक, क्योंकि चेक द्वारा दिया गया। वाउचर कौन सा होगा, पेमेंट हो जाएगा, तो यहाँ पर हम वाउचर पेमेंट लगाते हैं। डेबिट में टेलीफोन एक्सपेंसेज, अगर आपने टेलीफोन को मोबाइल फ़ोन एक्सपेंसेस नाम से लेजर बनाया तो आपका मोबाइल फ़ोन नाम से होगा, ठीक है, इस चीज़ का भी ध्यान रखना। तो डेबिट में आपका क्या हो जाएगा, डेबिट में आपका हो जाएगा अमाउंट एक हज़ार पचास रुपये। क्रेडिट में आपका क्या होगा, बैंक, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने चेक द्वारा दिया है, ठीक है। ये एंट्री भी हो गई एक्सेप्ट। अगली एंट्री देखते हैं। अगली एंट्री है mister Verma paid cash 450 toward conveyance expenses, यानी कन्वेंस एक्सपेंसेज में खर्चा किया है और यहाँ ऑफिस एक्सपेंसेज में किया और यहाँ पर्सनल यूज के लिए निकाले हैं। तीनों एंट्री सिंपल है, इनको हम फटाफट करते हैं, ठीक है। तो पहले तो यहाँ पर वाउचर पेमेंट, डेबिट में कन्वेंस एक्सपेंसेज, कन्वेंस एक्सपेंसेज हो जाएगा जिसका लेजर पहले से बना है आपका।
और इसका जो अमाउंट था वो चार सौ पचास रुपये था। क्रेडिट में आपका देखते हैं क्रेडिट में क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर ये कैश में हुआ, ये भी कैश में हुआ और ये भी कैश में हुआ, तीनों चीज़ें कैश में हुई हैं। तो कैश और चार सौ पचास रुपये ये एंट्री हो गई। और अगली एंट्री में क्या किया है, ऑफिस एक्सपेंसेस किया है। ऑफिस एक्सपेंसेस तो यहाँ पर कितना है, नौ सौ पचास रुपये और क्रेडिट कैश ही होगा। तो यहाँ पर डेबिट में ऑफिस एक्सपेंसेस हो जाएगा आपका। आई थिंक समझ में आ रहा होगा। और अमाउंट हम फिर से भूल गए, देखते हैं कितना है, नौ सौ पचास रुपये है तो नौ सौ पचास रुपये हो गया। डेबिट में आपका कैश हो जाएगा और एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। और अगली entry mister withdraw cash five thousand for personal use, तो यहाँ पर वाउचर पेमेंट ही होगा, डेबिट में आपका विड्रॉ हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर हमने विड्रॉ नाम से लेजर नहीं बनाया, हमने ड्राइंग के नाम से बनाया, तो डी बटन प्रेस करेंगे और ड्राइंग्स का यहाँ पर लेज़र बना लेंगे। ड्राइंग्स यहाँ पर अमाउंट कितना है इसका, पाँच हज़ार रुपये है और क्रेडिट में क्या है आपका, कैश है, तो ये हमारा हो गया, ठीक है। तो ये हमने जून की जो एंट्री थी वो कंप्लीट कर दी है। अब इसकी हम रिपोर्ट देखते हैं और अगर आपको कोई कंफ्यूजन है, कोई एंट्री समझ में नहीं आई है तो आप कमेंट कर सकते हैं बेहिचक, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आपकी कमेंट सॉल्व की जाएगी। तो रिपोर्ट देखने के लिए आपको पता है बाहर जाना है और डिस्प्ले में जाना है। डिस्प्ले में जाने के बाद यहाँ पर आपको Trial Balance में जाना है और आप देखेंगे ये जो आपका Trial Balance है ये जून का है, ठीक है। ये कौन से मंथ का है, जून का, जहाँ पर सारे अमाउंट जुड़ चुके हैं। ये पूरा कंप्लीट Trial Balance आपका यहाँ पर फाइनल आ चुका है। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। और वापस आते हैं डे बुक में, तो आपको पता है डे बुक में सारी एंट्री होंगी जून की। और फिर उसके बाद यहाँ पर आप Profit and Loss देख सकते हैं कि इस महीने आपका कितना प्रॉफिट या लॉस हुआ है। तो आप देखेंगे यहाँ पर टोटल प्रॉफिट हुआ है, कितना प्रॉफिट हुआ है, एक लाख बाईस हज़ार चार सौ रुपये का, ठीक है। और उसके बाद Balance Sheet की बात करें तो Balance Sheet में यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारी डिटेल यहाँ पर आ चुकी हैं। तो सारी रिपोर्ट्स आपकी कंप्लीट बन चुकी हैं। प्रिंट करने के लिए आपको प्रिंट पर क्लिक करना है, उसके लिए कंप्यूटर में आपके प्रिंटर जुड़ा होना चाहिए। एक्सपोर्ट करने के लिए आपको एक्सपोर्ट पर क्लिक करना है और यहाँ से आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। तो यहाँ पर जून मंथ क्लियर हो चुका है। और इस वीडियो के नीचे आप लोग कमेंट करके बताइए कि जून मंथ का जो Trial Balance है वो कॉपी पे बनाना बताएं या नहीं बताएं, ठीक है, क्योंकि या फिर बनाना आ चुका है। तो आई थिंक बनाना आपको पता होगा। देखिए जून का Trial Balance बनेगा कैसे, इसको थोड़ा समझते हैं। जब हमने अप्रैल का Trial Balance बनाया था तो हमने सीधे अप्रैल की जो एंट्री थी उसी से Trial Balance हमने बना दिया था, ठीक है। लेकिन जब हमने मई का Trial Balance बनाया था तो हमने क्या किया था, मई की जो एंट्री थी, ठीक है, मई की एंट्री और प्लस अप्रैल का Trial Balance दोनों को मिला करके मई का Trial Balance बना था। तो अब हम जब जून का Trial Balance बनाएंगे तो क्या जून की जो Trial Balance है, नहीं तो जून की एंट्री तो उसमें लगेंगी ही, जून की एंट्री तो उसमें लगेंगी ही, तो क्या अप्रैल और मई दोनों का Trial Balance जोड़ा जाएगा? नहीं। जब हम जून का Trial Balance बनाएंगे तो जून की एंट्री प्लस मई का Trial Balance, समझ गए ना, मई का, अप्रैल से अब हमें नहीं मतलब है। जून का Trial Balance बनाते समय अप्रैल से मतलब नहीं है, हम सिर्फ एक मंथ पीछे जाएंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि अप्रैल का जो Trial Balance था उसकी सारी कैलकुलेशन जो है वो मई में तो है ही है, तो अगर हम मई को जोड़ लेंगे तो अप्रैल तो ऑटोमेटिक जुड़ गया, समझ गए ना। तो यहाँ पर जब जून का Trial Balance हम बनाएंगे तो जून की एंट्री, ठीक है, जून की entry plus आपका मई का Trial Balance, ठीक है, मई का Trial Balance, दोनों को मिला करके हम बनाएंगे Trial Balance किसका, जून का, ठीक है। और Profit & Loss आपको पता है सिर्फ Trial Balance पर ही बनता है, यानी जून के Trial Balance ही बन जाएगा। और Balance Sheet जो है वो Trial Balance और Profit & Loss अकाउंट दोनों को मिला करके आपकी Balance Sheet बन जाएगी, ठीक है। तो आप कोशिश कीजिए, नहीं बनता है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और हम अगली वीडियो में आपको जून का Trial Balance बनाना बता देंगे। और अगर आप बना लेते हैं तो अच्छी बात है, और फिलहाल आप कमेंट करके बता सकते हैं जो भी है, ठीक है। तो ओके, सो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया करे तो इसे लाइक कर दिया करें और जितना हो सके उतना शेयर कर दिया करें, ताकि हमें जो है थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। जब ज़्यादा लोग व्यूअर ज़्यादा आते हैं तो थोड़ा मोटिवेशन मिलता है, हमें लगता है कि जो है मतलब बच्चे सीख रहे हैं तो पढ़ाने का और थोड़ा मन करता है, एनर्जी आती है, ठीक है। फिलहाल मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.